तो सद्कुरू, लोग क्यों कहते हैं कि हमें इश्वर ने बनाया है? देखे जाहिर है कि आपने खुद को नहीं बनाया, ये तो पक्का है इश्वर के बारे में हमारी कलपना संस्कृति के हिसाब से अलग-अलग हो सकती है दुनिया में अलग-अलग लोगों के इस बारे में अलग-अलग ख्याल है, अलग-अलग विश्वास है पर ये बात उठी ही क्यूँ? हम सब अपनी मा की कोक से पैदा हुए हैं और आप किसी नवजात बच्चे को देखिए, वो किस तरह देखता है? वो पूछ रहा है कौन? क्या? ये सब क्या बख्वास है? इतनी सारी रचना? क्या आपको उसकी आँखों में सवाल नजर आते हैं? क्या-क्या-क्या-क्या? इतना सारा? ये सब किस ने किया? जाहिर है वो सबसे पहले अपनी मा की तरफ देखता है मा ने आपको पैदा जरूर किया है मगर वो पूरे संसार को नहीं पैदा कर सकती फिर आप अपने पिता की ओर देखते हैं जाहिर है वे भी ये सब नहीं कर सकते फिर आपने अपने आसपास हर व्यक्ति को देखा कोई भी ये सब करने के काबिल नहीं लगता फिर इनसान होने के कारण हम कहते हैं उपर हमसे भी बड़ा कोई इनसान बैठा है वही ये सब करता है महिलाओं से मैं माफी चाहता हूँ वे एक आदमी है क्योंकि हम इनसान है तो हम सोचते हैं कि उपर हमसे भी बड़ा इनसान बैठा है मगर ये सच है कि हमने ये सब नहीं बनाया है ना न ये न वो हमने ये नहीं बनाया हमने इसके साथ छेड़खानी की हमने इसके साथ छेड़खानी की इसे बिगाड़ा मगर निश्चित रूप से ये हमने नहीं बनाया तो हमें एक स्पष्टिकरन चाहिए आपको दो तरीकों में से एक चुनना है आप स्पष्टिकरन चाहते हैं या खुद खोज करना चाहते हैं अगर आप खोज करेंगे तो आप अपने भीतर एक खास स्थिती में आ जाएंगे अगर आप किसी के दिये हुए स्पष्टिकरन को मान लेते हैं तो आपके पास एक मात्र विकल्प होता है कि उस पर विश्वास करें या अविश्वास करें अगर आप उस पर विश्वास करते हैं तो आप आत्म विश्वास से भर जाएंगे उससे कोई पश्टता नहीं आएगी उससे आप में आत्म विश्वास आएगा अगर आप उस पर विश्वास नहीं करते तो आप भ्रहमित हो जाएगे अगर आप आनंद पूर्वक भ्रहम में हैं तो ये बहुत अच्छी बात है मगर जादातर लोग नहीं जानते कि अपने भ्रहम को आनंद पूर्वक कैसे संबाले जब वे भ्रहमित होते हैं तो खुद को बहुत दुखी कर लेते हैं मगर मानव बुधिमानी की सबसे अच्छी बात ये पहचानना है कि जो आप नहीं जानते वो आप नहीं जानते हर वो चीज जो आप नहीं जानते आप उस पर विश्वास कर लेते हैं ये गंभीर समस्या है हमने एक दूसरे के साथ भ्यानक चीज़ें सिर्फ इसलिए की हैं क्योंकि मैं इस पर विश्वास करता हूं और आप उस पर हम आज भी यही कर रहे हैं न, पुरी दुनिया में, क्योंकि मैं एक चीज मानता हूँ और आप कुछ और, अब अगर मैं आपको जिन्दा छोड़ दूँ, तो मेरे विश्वास को नुकसान होगा, तो सबसे अच्छा होगा कि आप मर जाएं, हाँ, क्योंकि आप किसी और अगर आपकी अकल काम कर रही है, तो आप देख पाएंगे कि जो आपको नहीं पता है, वो आपको नहीं पता है, है न, क्या ये देख पाना बहुत मानवी और अच्छी बात नहीं है, कि जो मैं नहीं जानता, वो नहीं जानता, इसमें कौन सी बड़ी बात है, अगर आप द अगर आप देखते हैं कि मैं नहीं जानता, सिर्फ तभी जानने की संभावना हकीकत में बदलती है। अगर आप देखते हैं कि मैं नहीं जानता, तो जानने की चाहत, जानने की कोशिश और जानने की संभावना एक जीती जाकती हकीकत बन जाती है। हर वो चीज जो आप नहीं जानते उस पर विश्वास कर लेते हैं आपको सिर्फ अपने जैसे लोगों में रहना होगा अगर आप अलग तरह के लोगों के साथ रहें तो उनका या आपका अस्तित्व खत्म हो जाना चाहिए इसे ऐसे ही हालात बनेंगे तो ये बात हमें समझनी होगे क्योंकि मानव बुद्धी अपने चरम पर तब होती है जब वो कुछ नहीं जानती अगर मैं सोचूं कि मैं सब जानता हूँ तो मैं बेवकूफ बन जाऊंगा क्योंकि मैंने हर चीज का अंतिम नतीज़ा निकाल लिया है अगर मैं देखता हूँ कि मुझे नहीं पता तो बुद्धिमानी पूरी सक्रिय होती है न आप अपनी बुद्धिमानी को सक्रिय रखना चाते हैं या बंद आप इसे कहीं और के लिए बचा रहे हैं मैं जानना चाता हूँ क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है बहुत सारे लोग इसे कहीं और के लिए बचा रहे हैं नहीं, आपको यहाँ इसकी जरुरत है अगर आपको यहाँ इसकी जरुरत है तो कृपया देखिए जब आप देखते हैं कि मैं नहीं जानता तो आप बहुत चेतन, बहुत जागरुक, बहुत सजग हो जाते हैं, क्या ये सच है? जब आपको लगता है कि मैं जानता हूँ, तो आप सबसे मूर्खता पून और बेवकूफी भरी चीज़ें, बहुत घटिया चीज़ें करते हैं, हाँ या नहीं? अगर आप सच में देखते हैं, कि मैं नहीं जानता, तो आपकी किसी से लड़ाई नहीं है, आपकी किसी से कोई लड़ाई नहीं है, है न? मैं जानता हूँ से हमेशा लड़ाई होती है तो योगिक संस्कृती में एक खास चीज होती है मैं इसे खास चीज इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि अभी शायद आप समझ न पाएं कि मैं क्या कह रहा हूँ अभी इस अस्तित्व के सामने आपका ज्यान बहुत कम है है ना मगर आपका अज्यान असिमित है हाँ या नहीं तो अगर आप अपने अज्यान से अपनी पहचान बनाते हैं तो आप असीम अनन्त इंसान हो जाएंगे अगर आप अपने ज्ञान से पहचान बनाते हैं तो आप कब्ज पीडित इंसान बन जाएंगे कब्ज का मतलब थोड़ा थोड़ा करके होना है जीवन अभी ऐसे ही घटेत हो रहा है वो थोड़ा थोड़ा करके घटेत हो रहा है वो खुबसूरती से नहीं हो रहा, थोड़ा थोड़ा हो रहा है कहीं खुशी का एक पल ढूलने के लिए हमें मेहनत करनी पड़ती है परमानंद के एक पल का अनुभव करने के लिए हमें कितनी सारी चीज़ें करनी पड़ती है अगर आप अपने जीवन का हर पल, अपने शरीर की हर कोशिका में बहते बेनाम परमनन्द में डूप कर जीना चाहते हैं, तो आपको अपनी पहचान अपने अज्ञान से बनानी होगी, आपको अपने अज्ञान को स्विकार करना होगा, अगर आप अपनी अज्ञानता को अगर आप अज्ञानी हैं, तो स्वभाविक रूप से ध्यान देंगे, है न? अगर आप परियाप्त ध्यान दें, तो आप देखेंगे कि अपने सारे वैज्ञानिक ज्यान के साथ भी हम एक अणू को भी पूरी तरह से नहीं जानते हैं। कि आपको कुछ नहीं पता, खेर उन्होंने ये सवाल पूछा, मैंने बस ये किया, जब मैं चार साड़े चार साल का था, तो अचानक मुझे समझ में आया कि मैं कुछ नहीं जानता, अगर कोई मुझे एक गलास पानी देता, तो मैं बस पानी के ओर देखता था, क्योंकि मुझे एक पत्ता मिलता, तो मैं उसे चार-पांच घंटे घूरता रहता, अगर मैं अपने बिस्तर में बैठता, तो रात भर अंधेरे को घूरता रहता, मेरे प्रिये पिता जी, डॉक्टर होने के नाते, ये सोचने लगे कि मैं मुझे मनो वेग्यानिक जांच की जरूरत है, तो ये लड़का हर समय बस किसी चीज को घूरता रहता था, मेरी समस्य ये थी, कि मैं इसे देखता था, और मैं तब भी इससे नहीं जानता था, तो मैं किसी और चीज पर ध्यान नहीं लगा पाता था, अगर उसे देखता था, तो मैं उसे बस देखता रहता था, क्यों वो इसलिए खुला है, क्योंकि आपने जीवन के उस आयाम पर ध्यान दिया है, हाँ या नहीं? ये बस इसी तरीके से काम करता है, अब अगर आपका ध्यान ऐसा है, कि ये कुछ खोज नहीं रहा, बस ध्यान दे रहा है, ये हर चीज़ पर ध्यान दे रहा है, वो ये फैसला न मैंने उनके साथ काफी वक्त बिताया है, मेरी बात मानिये, वो धर्ती की सबसे बढ़िया मशीनों में से एक है, हाँ या नहीं? अगर आपके पास ऐसी कार होती, तो आप पूरा कैलिफोनिया रगिस्तान आराम से घूम पाते हैं, ये इतनी अच्छी मशीन है, ये कोई माम दिया है, जितना की आप पर, हाँ या नहीं? तो आप कौन होते हैं ये फैसला करने वाले, कि किस पर कम और किस पर जादा ध्यान देना चाहिए? बस आपको किसी खास चीज़ पर ध्यान देनी की नहीं, बलकि सिर्फ ध्यान देनी की अपनी शमता को और तेज करना होगा, अ तो श्रिष्टी का जो भी सुरोत है, वो आपके अंदर से ही काम कर रहा होगा, है ना? क्या ऐसा है? तो जब आप नहीं जानते कि स्रिष्टी के सुरोत की प्रकृती क्या है? आप अंग्रेजी में भारत में हमारे पास बहुत से शब्द हैं, दुनिया के इस हिस्से में आप उसे गौड कह सकते हैं, ये बस श्रिष्टी के सुरोत का आपका वर्णन है, है ना? क्योंकि आप स्रिष्टी को समझ नहीं पाए, इसलिए आपने कहा कि भगवान ने इसे बनाया, हमारे पास उसके लिए हजारों नाम है, ठीक है? मगर मूल रूप से हम श्रिष्टी के सुरोत को समझाने की कोशिश कर रहे हैं, क्या आपके अनुभव में ये सच है कि इस जीवन की रचना का सुरोत आपके अंदर से काम कर रहा है? अगर ये आपके अंदर से काम कर रहा है, अगर वो उपर कहीं हो और आप उसे चूग गए, तो कोई बात नहीं, अगर ये अंदर से घटित हो रहा है और तब आप चूग गए, तो क्या ये दुर्भागे नहीं है? अगर शृष्टी का सुरोत आपके अंदर धड़क रहा है और आपने उस पर ध्यान नहीं दिया, तो क्या आप एक दुर्भागे नहीं है? तो मेरा पूरा जीवन और काम बस लोगों को उस दुर्भागे से बचाना है धन्यवाद